ये बाइज रादे कृष्णा साभी को आज हम बात करेंगे कि अगर आप चाहिए मैरिड हो चाहिए अनवैरिड हो और आपके बीच में कोई third party जाए रहे हैं थाट पार्टी कोई वज़ूती चाहिए आपके पैरेंट्स हो या उनके पैरेंट्स हो या आपके कोई इस relationship को चलाने के लिए बहुत मैनत करनी पड़ रही है क्योंकि हो सता है कि जो आपके जो third party जिनके आये हैं वो एक तरह से बहुत aggressive हैं बहुत गुसा करते होंगे, बहुत रड़ाई जाड़ा करते होंगे ठीक है और जहां तक मुझे दिख पा रहा है यह जो third party आये, यह इनके एक तरह से कार्मी relationship है कि कार्मी बोलते हैं यह कुछ चीजे भोगने के लिए आजाते हैं तो वो चीजे मुझे दिख रही है इनका कोई love मुझे angle इतना नहीं दिख रहा है पर हाँ हर्ट करने के लिए relationship में आ गये हैं कुछ कोई क्योंकि कार्मी relationship है तो जो भी कार्मी relationship होती हम खुझ से धके जाते हैं हम अचानक से पहुच जाते हैं आम है पता भी जो था कि क्या कर रहे हैं हम कभी बार समझ सली हाती है हमारी वैसे ही आपकी जो partner है उनकी समझ बहां से चली गई है एकदम से उनके पास relationship में चले गए हैं पर वहां पर जाके देख रहे हैं कि वहां पर दाके भी उनको सामने वाले का बहुत ज्यादा गुसा जो है aggressive है या अपनी बातें मनवाना डॉमिनेटिव टाय के परसन जो होते हैं कि उस टाइप के ये परसन है ठीक है उस टाइप के ज़र नाइट ऑफ कप्स पर आपके पार्टनर फीर भी बहुत कोशिश की थी इस चलाने के लिए कि जब तक चल सकते चला लो कि ऑपयो कि आपकी जो पार्टनर आपको लग करने में दूसरे को लेके लिए को सब्सक्रीण के तो के मुझे आपके जो पार्टनर आपको लग करने में को थाट पार्टी है ना, तो नहींısı है कि कोई वेलेशन को खराब करने की बहुत कोशिश कर रहे हैं बढ़का रहे हैं बीना बचाब जज़े और कुछ आपके पार्टर एक डम से चेंज मुए होगे पहले बहुत प्यार मुखबस से रहे होंगे बहुत प्यार भी लुटाया होगा आपके लिए एक टाइम पर ऐसे वीदे कि आपके लिए सब कुछ लुटा दिया हूँ यह उपके यह लेलो चलो उभीलो व्हों सब कुछ किया होगा आपके लिए पर अभी क्या हो गए पूरा मूड पूरा पूरा बहुत एचानक से उनंहें आपको प्लट कर देए हो और तक आपको ब्लोंडे वाला की सैप्रेशिंग भी-चल भरा होगा और एंजाइटी होगी आपको कि यार अब आगे क्या होगा क्या नहीं होगा इस पार्टनर साथ मेरा रिलेश्चिप आगे फ्यूचर है भी या नहीं है मुझे इसका वेट करना चाहिए यार नहीं कर जाना चाहिए कि बहुत साल लोगों की एनरजी ऐसी भी आ रहे है कि डिवोस तक न रहे हैं और उनके पार्टनर जो है उनके साथ इनका सेपरेशन हो गया यानि होगा जो मेरी दिए बेग रहे हैं प्लीज दाइए वह देख रहे हैं देखो फिलाल तो कहीं भी इन दिख रहा है थोड़ी से थोड़ा सा वत खराब चल रहा है आप लोगों का थोड़ा सा टा जाएगा क्योंकि बगवान जो भी चीज़ें करते हैं हर इनके इनसान की लाइब में जो भी चीज़ें होती है वह एक टाइम पीरिड के लिए आती है एक टाइम छोड़ा से खराब चला तो होता है पर आपको efforts दिल लगाने के लिए बोला जा रहा है कि आपको efforts लगाना प करते हैं इनको अच्छी पूचाते रहे हैं आप इंतक पूचाते रहे हैं अगर इन दक positive बहुत आता है देखो अगर पूची पूचाते रहे हैं तो दूसरा आपको efforts लगाने पड़ेंगे efforts का मतलब है कि आपको कौशिश करते रहने ही पड़ेगी इनको लाने के लिए अपनी live में अगर आप सुचोए कि जाता जाने तो ऐसा नहीं होना चाहिए क्योंकि कुछ चिछे किस्मत में नहीं हो ची चीन लानी पड़ती है बगवान से तो आपको भी वही करनी ही चाहिए मेरी तो यही advice है बागी आप लोगे की मर जीया और आम आगे देवे तो है कि इनका next step आपके लिए क्या होगा जान रहते हैं कि इनका आपको लेगे next step क्या है आपको लेगे कि अभी क्या action लेने वाले हैं आपको लेगी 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 आपको बचे को प्यार करती है। पर आप लोगों भी जैं मिसंट्रस्टेस्टेडिंघी मैंने देख जाँग जी होई हैं जो कि किसीने इनके कान बरे हैं जो आप लोगों वो अलत करने में बड़ा उसका हात रहा है 3 events अब आपका नेक्स अक्षिन को यह होगा कि आपका वेट करेंगी वह आपको पोल डारेक्ट नहीं कर पाएंगे वह सकता है क्योंकि उनको तोड़ा गिल्ट भी आएगा गिल्ट भी आएगा कि यार मैंने इनका गरत किया मैं किस मुह से या जाओं इनके पास तो उनको यह भी हो सकता है उनकी चीज़े आपको लेके ठिक है आपके तरफ एक्षिन लेंगे आपके तरफ आएंगे पर वह सोच समझ कहा है कि उनको डर रहा है कि कहीं आजाना हो कि गिल्ट में है यह अभी तो आजाएंगी कि नेक्षिन जब होगा इनका उदर से पूरा क्लियर होने वाला है कि दीरी दीरी ओतर हो जाएगा क्योंकि ज्यादा टाइम नहीं लगने वाला उन दोनों का अलोग रहा है कि दोनों के जगड़े होने स्टार्ट हो चुके है उदर से वाला है और यह इंसन सच में में रहा है यही मेरी ऊपर ब्लैक मैं आज़ी कि आप कुछ ना कुछ उनको जिस समझ में आना लगे गी कुछ ना कुछ इम घड़बड आई यहां पे तो वो जो जो समझ बें लगे तो यह आपकी तरफ तो आ रहे आते हो दिखाई दे रहे हैं आपकी तरफ स्टैप भी लेंगे और मैं आपके लिए एक एंजल गाइडन्स भी देख लेता हूं कि इस लेशिशिप के वाइस क्या आपको एंजल गाइडन्स दी जाती है आपको दिखाना ही पड़ेगा अगर आपको दिखाना ही पड़ेगा अगर आप भी उद्ध्यों से गायब हो जाओ उनकी लाइफ से तो फिर देखो दिरे रिलेशिशन ख़तम हो जाएगा आपको भी एफट्स लगाने पड़ेंगे थोड़े बहुत तो आजाएंगे पर आपके लिए यूनिवर्स गाइडन्स देना और प्यार मुंबस से रहां बहुत पॉजिटीव हो बहुत खुश रहो डिप्रेशन में जाने जो कुद भी ने होगा खुद भी ही हैल्थ खराब जाएगी इसलिए अपना ध्यान रखो और खुश रही है और ये ये गुद न्यूज मिलने वाली हो तेक है अगे राधी कृष्णा दी सभी को